सो आज हम लोग सिमिट्री पॉइंट ग्रूप में जो टॉपिक पढ़ेंगे वो आपका क्या है इंप्रॉपर एक्सिस ओफ रोटेशन जिसको कि हम S N के तूप दिनोट करते हैं ठीक है इंप्रॉपर एक्सिस ओफ रोटेशन जिसको कि हम S N की रोटेशन जहां पर ये N आपका क्या है ओडर जैसे कि हमने जब एक्सिस ओफ सिमिट्री पढ़ा था तो हमने उसमें C पढ़ा था जिसमें की C N लिखते जो कि n था क्या था वो order था आपका c3 है c4 है या c5 उसी तरीके से improper axis of rotation जो आपका होता है या improper axis of symmetry जो होता है वो आपका sn के थू हम denote करते हैं और इसमें होता क्या है improper axis of symmetry में दो operation होते हैं ठीक है दो operation जब होंगे तो उसको हम एक improper axis कहेंगे ठीक है जैसे कि what is improper axis? improper axis आपका क्या है? इसमें आपका हम rotation कराते हैं ठीक है पहले तो हम first rotation कराते हैं ठीक है? followed by plane उसपे लगाते हैं और जो plane होगा वो आपका जो axis of rotation होगा जब rotation कराएंगे तो कोई ने कोई axis पर कराएंगे ठीक है? तो जो rotation का axis होगा और जो हम उसमें second step में plane लगाएंगे वो आपका perpendicular होना चाहिए ठीक है? बात समझ में आ रही है अगर simple सा example जो हम लोगों अब तक पढ़ा है हम लोगों ने x2o पढ़ा है ठीक है? वैसे इसका हमने बताया है आपको point group इसमें c2v होता है ये point group और एक बात हम आपको बता दे कि जो ये cnv वाले point group होते हैं generally इसमें improper axis of symmetry नहीं पाया जाता है ठीक है? नहीं पाया जाता है और जो cnv वाले होते हैं इनमें आपका improper axis of symmetry जो है वो पाया जाता है ठीक है तो हम कीवल आपको समझा रहे हैं इसमें इसका हमने आपको element of symmetry last सारे classes में बताया था कि क्या क्या होता है c21 होगा c22 होगा और उसमें 2 sigma v इसमें क्योंकि यहाँ पे n is equal to 2 है तो total order of symmetry कितना होगा टूटूजा 4 होगा 2N होता है यानि कि टूटूजा 4 होगा तो 4 symmetry इसमें आ जाने चाहिए जो कि आ भी जाता है तो इस case में हमारे h2o के case में improper axis of rotation इसमें नहीं है किवल हम समझाने के लिए आपको बता रहे हैं जैसे हमारा इसमें rotation क्या होता है इस तरीके से होता rotation c2 rotation होता है अगर हम इसमें SN कराएंगे SN में क्या होगा एक rotation कराते हैं इस तरीके से हमने कराया इसको अब घुमाएंगे जब एक rotation कराएंगे इसका हम तो क्या हो जाएगा H2 इधर आजाएगा और H1 इधर 180 degree rotation करा रहे है 180 degree rotation आपका है तब ही आपका C2 कहला रहा है ठीक है अब second step में क्या होता है कि perpendicular इसमें हम लोग plane लगा देंगे इस case में देखिए हमारा जो axis of rotation है वो आपका कौन सा है Z axis वाला है हम लोग उने पढ़ा है ठीक है तो यह हमारा इसमें axis of rotation जो है वो क्या है वो Z axis है Z axis के alarm ही आपका rotate करके H2 इधर आगया H1 इधर आगया हम अगर इसमें प्लेन लगाएंगे तो हमने क्या कहा कि प्लेन जो है आपका वो perpendicular होना चाहिए reflection जो कराएंगे प्लेन लगाके वो perpendicular होना चाहिए तो हमारा अगर इस तरीके से आपका यह है क्या कहते हैं अगर यह है तो इसके perpendicular आपका यह लगेगा यह तो आपका parallel ही जाएगा यह भी आपका parallel ही जाएगा perpendicular जो इसमें लगेगा वो आपका इस तरीके से आएगा जो की लगेगा नहीं इसमें हम दूसरा एक्जामपल लेके देखते हैं इसमें ठीके हम improper axis of symmetry को बतानी के लिए हमको वैसा example लेना पड़ेगा जैसा कि मैंने आपको कहा था कि cnv जो point group हो जैसे कि h2 का क्या था c2v point group तो उसमें आपका improper axis of symmetry होगा ही नहीं ठीक है जैसे हम लोग सारे symmetry लगाते हैं जैसे हमने axis of symmetry लगाया उसमें क्या होता है last में हमारा जो जहां से हम शुरुवात करते हैं वो हमारा last में end में आ जाना चाहिए ठीक है तो उसी तरीके से जो improper axis of symmetry है उसमें भी हम rotation कराएंगे फिर perpendicular reflection कराएंगे फिर rotation कराएंगे फिर perpendicular reflection कराएंगे कब तक कराएंगे तब तक कराएंगे जब तक हमारा की original structure वापस से आन जाए ठीक है अब हम लोग इसको देखते हैं हम लोग इसको देखेंगे और इसका point group भी समझेंगे क्योंकि इसमें आपका improper axis of rotation है ठीक ह है तो इसको देखें क्या लग रहा है चक्री जैसा हमें दिख रहा है यह ए और यह आपका इस में एक्सिस ओफ रॉटेशन होना चाहिए जो कि आपका यह यह नई जड हो गा नहीं X होगा नहीं, इसमें आपका कौन सा लगेगा, ये वाला लगेगा, Y लगेगा, ठीक है, Y एक्सिस लगेगा, क्योंकि आप अगर ये बीच ओ बीच यहाँ पे एक एक्सिस लगाओगे, तो ये आपका इस तरीके से रोटेट करेगा, रोटेट करेगा, कैसे होगा फिर, H1 इन पी दिगरी पे रोटेशन कराएंगे, तब आपका इक्विलिन्ट स्ट्रक्ट्टर, हमगो फिस चहीए वो मिलेगा, ठीक है, और कब तक कराना होता है, जब तक की हमें वापस से हमारा ये मिलना जाहे, ठीक है, तो इतने भी आपका हम इस समझ में आ आरा है, कि आपका क कैसे समझना है कि step by step कैसे आगे बढ़ना है वो आपको बता रहे हैं तो पहले step में हम लोग यही देखते हैं कि access कौन सा होगा तो जो कि यहां देखके समझ में आ रहा है जिस तरीकी का यह structure है हमारा axis ऐसे center में होना ची जो कि आपका y-axis है ठीक के z होगा नहीं जहीं हो आपके तो होगा नहीं ऐसे घुमा और यहाश में गुद्ह्ने हो सकता है हम इस को 120 खुमाए जाएगा यह इस म्म्रा जाएगा यह रहा है चलाएगा और यहुक्विलेदी हमैं को मिलेंकेhh निकाल लिया कि इसमें C3 होगा अब हमको आगे कुछ करना नहीं है क्योंकि जब हमने बताया था आपको कि जब एक्सिस मिन जाता है तो जितना नंबर इसका एक्सिस का उतना ही रोटेशन कराएंगे C3 1 कराएंगे फिर C3 2 कराएंगे और उसके पाद C3 3 जो कि आपका E ही होता है ठीक है तो इसमें क्या हो गया यह आपका यह दो देखें यह 3 है न और मैंने क्या कहा था कि हम लोग जनरली इसमें order of symmetry या number of total elements देखने के लिए 2 into n करते हैं तो 3 to just 6 होगा ठीक है टोटल 6 elements इसमें आने चाहिए है अभी हमें कितने elements मिलें 3 मिलें 1 2 3 अच्छा जारा plane देख लेते हैं इसमे plane of symmetry second step में देखेंगे कि कौन सा इसमे plane of symmetry लगेगा ठीक है तो देखिए यह हमारा axis of rotation था हम ऐसे कट करेंगे अगर इस तरीके से जो आपका z-axis में जा रहा है इस तरीके से अगर हम कट करेंगे तो आपका यह reflection इसमें नहीं होगा अगर इस तरीके से कट करें जिस plane में हमारा board है उस plane में इसको हम कट करेंगे यह axis कौन सा है कट करने वाला axis आपकी z-axis है ठीक है और rotation आपका कहां से हो रहा है यह मतलब कि देखिए यह आपका rotation होने वाला axis है सामने आपके और हम plane लगा रहा है इस तरीके से तो plane जो लगा रहे है और rotation का axis है वो दोनों एक दूसरे के क्या है परपेंडिकुलर है जैसा कि मैंने कहा था σिग्मा H सिग्मा H कब होता है सिग्मा H तब लगता है जब हमारा axis of rotation और plane of symmetry दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर है अगर axis of symmetry और plane of symmetry दोनों एक जुसरी के parallel जाते ही हो मतलब कि हम plane भी ऐसे ही लगा रहे हैं और जो उसका axis वो भी ऐसे ही है तो यह आपका sigma V हो जाता है जैसे कि हमने h2 वाले case में देखा था इस case में इस case में हमारा axis यह है आपके सामने ऐसे हम लोग उसको rotate कर रहे हैं ठीक है अब plane कैसे लगा रहे plane ऐसे लगा रहे ऐसे plane नहीं लगा रहे है ठीक है plane ऐसे लगा रहे तो जो plane लगा रहे है z axis में कि आपका y axis के क्या है perpendicular तो इसमें क्या लगेगा sigma h लगेगा ठीक है तो हमको plane of symmetry भी क्या मिल गया σिγमा एच मिल गया ठीक है अब देखी जैसा कि मैंने को कहा था कि सिगमा एच वाले में ही ऐसा होता है या जरूरी नहीं कि सिगमा एच है तो इसमें आपको इंप्रॉपर मिल ही जाए लेकिन इसमें मिलने की पॉसिबिलटी होती है ठीक है तो एक दो तीन चार 5 पांच हमको इसमें element of symmetry लेकिन आनी कितने चाहिए 6 तो दो यहां बच रहा है तो अब जरा हम लोग इस पर improper axis लगा के चेक करते हैं इससे आपको improper axis कैसे करना है यह भी समझ में आ जाएगा और इसको कैसे हम order element of symmetries में calculate करते वो भी आपको पता चल जाएगा ठीक है तो जैसा कि मैंने कहा था इसको में हम अच्छा अच्छा देखिए improper axis में भी देखिए किस तरीके से इसको rotate करेंगे एक्सिस क्या है इसमें क्या दिख रहा है इंको axis इसका 3 ही दिख रहा है ठीक है मतलब 120 डिगरी पर ही हम rotate करेंगे तो हमको यह मिलेगा तो जूसमें S का भी जो order होगा S का जो order होगा इसमें आपका वो S3 ही होगा ठीक है तो सी देखिए कैसी इसको इस तरीके से हम लिख सकते हैं मैं उपर यहां लिख के आपको दिखाती हूँ यहां मैं आपको एक बात बता देती हूँ एक ट्रिक बता देती हूँ देखिए अब question आएगा तो जरूरी थोड़ी नहीं कि आप लोग इतना घुमा के देखो ठीक है यह जो order दिख रहा है S3 N is equal to क्या है यहां पर? N is equal to 3 है तो यह जो S3 है जहां पर N आपका क्या है? 3 है तो जब N is equal to odd होगा उस case में हम जो operations करेंगे improper access का जो operations करेंगे वो even number मतलब कि दुगना करेंगे N is equal to 3 है तो हम इसका 6 operation करेंगे जैसे की देखिए यह 3 होगया ना फिर S3 4 is equal to क्या हागा? C3 4 into sigma 4 फिर S3 5 is equal to C3 5 into sigma 5 S3 6 is equal to C3 6 into sigma 6 ठीक है? एक चीज़ देखिए यहां पर यह जो sigma 2 है sigma 2 मतलब क्या हुआ? कि दो बार sigma 2 मतलब किसी चीज़कों मैंसे लिखेंगे फॉर्मिला वाइस ज़रा समझें sigma 2 मतलब कि हमने दो बार reflection करा दिया मतलब कि अगर यह मेरा हाथ ऐसे है तो एक बार reflection कराया तो ऐसे हो गया फिर से reflection कराया तो फिर से wasting हो जाएक हमारा हाथ जैसे एक spend को देखिए अगर spend को देखिए इसकी cap इस side है अगर हम इसमें 2 operation कराएंगे तो 2 plane 2 बार reflection कराएंगे एक बार कराया ये हो गया फिर दूसरी बार कराया तो ये हो गया तो क्या हमको दूसरी बार कराने पर क्या मिल रहा है same way चीज मिल रहा है जो पहले था तो sigma 2 क्या होता है नो वो cancel हो जाता है आपस में ठीक है जैसे कि ये c31 into sigma 1 is equal to इसको आप लिख सकते हो s31 ही है ये ठीक है c32 into sigma 2 ये cut जाएगा बचेगा क्या c32 c33 into sigma 3 में c33 तो 1 आ जाएगा कुछ नहीं ये e है sigma 3 मतलब क्या हुआ sigma 3 मतलब कि sigma 2 into sigma 1 जिसमें कि sigma 2 तो cancel हो जाएगा आपका ठीक है इसको क्या मतलब हुआ sigma 2 into sigma 1 ये तो cancel हो जाएगा बचेगा क्या 1 sigma तो 1 sigma ठीक है इसी तरीके से यहाँ देखिए s34 c34 into sigma 4 अब ये देखिए sigma ये जो sigma 4 हमें लिखा हा reflection वाला 4 फिर से even हो गया even में क्या हो जाता है देखिए 4 operation कराना है ये मेरा pen है एक बार घुमाया ये one reflection लगा दिया दो बार घुमाया ये second images का आएगा फिर ये तीन बार घुमाया इस तरीके से आया चाथ चौथी बार जब घुमा दिया तो क्या हो गया हमको फिर से वही मिल गया तो जो ये reflection हम लोग करा रहे है जब जब ये even में आ रहा है तो ये cancel हो जा रहा है ठीक है यहाँ पर ये देखिए ये cancel हो जाएगा क्या बचेगा C3,4 अब इस case में देखिए ना तो हमारा ये वाला cancel हो पाएगा क्योंकि और नंबर है ये sigma 5 और है तो sigma 4 into sigma 1 तो sigma 4 हट जाएगा तो भी यहाँ पर एक reflection का बचेगा तो इसको हम लोग इस परीके से लिख सकते है S3,5 क्योंकि ये इसमें कुछ भी कटने वाला नहीं है दोनों में से आप इसको भी देखिए sigma 6 even है ये भी कट जाएगा और यहां क्या आप लिख देखिए S3,C3,6 ये मैंने formula wise आपको improper axis के 6 पार्ट लिखवा दिया 1,2,3,4,5,6 मैंने आपको क्या बताया कि improper axis of rotation में जब n is equal to odd number होगा जब n is equal to odd होगा तो S operation जो होगा वो 2 into n हो जाएगा ठीक है आप इसमें operations लगाते हैं जैसे कि यहां लगाया है हमने C3,1 एक C3,1 कराएंगे तो क्या होगा देखिए क्या होगा H1 आएग सौरी इधर यहां पे आपका H1 आ जाएगा यहां पे आपका H2 आ जाएगा और यहां पे आपका S3 ठीक है S3,3,1 आप इसके पर पेंडूपलर हम क्या लगा देंगे प्लेन लगा देंगे तो क्या हो जाएगा reflection आ जाएगा मतलब इसी का हम reflected part यहां लिख देते हैं ठीक है इसी का reflected part लिख दें इस तरीके से ऐसे ऐसे मैंने कर दिया है इसका मतलब कि इसी का यह उल्टा वाला भाग है समझ रहे हो मतलब इसको हम अगर ऐसे काट देते हैं एक इसे plane लगा दिये तो इसका दूसरा भाग आपका यह है इस तरीके से दिखा रहे है अब यह दोनों मिलके यह दोनों मिलके आपका S3 1 हुआ समझ में आ रहा है यह दोनों operation मिलके हमने अभी क्या किया यह दोनों अभी तक आप देखिए जो हम लोग अभी तक पढ़ रहे थे अभी तक हम लोग ने axis औक symmetry पढ़ा उसमें एक बार बस घुमा दिया तो एक operation हो गया दूसरी बार घुमा या धूसरा operation हो गया जसे की हमें C3 का बताया C3 में क्या करते हैं तीन बार घुमा देते हैं C3 3 में हमको identical मिलके लेकिन जो improper axis of rotation होता है ये 2 operation को मिलके एक कहलाता है वो दो operation कौन से हुए पहला तो आपका rotation डूसरा आपका perpendicular reflection यह जब दो step कराओगे तब एक improper axis आपने किया वो कहलाएगा ठीक है तो जब हमें एक improper axis कराया तो हमको यह देखें यह इसके equivalent तो है लेकिन हमें identical नहीं मिला है तो identical को करने के लिए यह चीज़ को exactly पाने के लिए हम number of operations बढ़ाएंगे यह हमारा one था सी 32 करिए सी 32 कराओगे तो क्या होगा फिर यह एक आगे बढ़ जाएंगे उल्टे में ही आगे बढ़ेंगे देखें H3 वाला यहां आ जाएगा H1 यहां चला जाएगा और यहां H2 यह उल्टे में ही है आपके ठीक है फिर next में आप perpendicular plane लगा दोगे तो यह क्या हो जाएगा सीधा हो जाएगा H3 H1 H2 अब यहां से देखें यहां तक आप में जो कराया यह क्या कराया यह S3 2 यह second operation कराया यह दोनों मिलके आपका first operation था यह दोनों मिलके आपका यह second operation तो second operation कराने के बात भी क्या हमको identical ऐसा structure मिला नहीं मिला ठीक है हमको नहीं मिला तो हमको आगे भी बढ़ना है फिर से हम next operation कराएंगे C33 कराएंगे तो third वाले में क्या होगा हमको ये वापस से मिल जाएं क्योंकि C33 is equal to क्या होता है E होता है हम सबको पता है तो हमें वापस से अपना वापस से हमको ये वाला structure यहां मिल रहा है लेकिन अभी improper axis पूरा नहीं हुआ है क्यों क्योंकि इसके साथ हमको एक rotation एक plane of symmetry भी लगानी है ठीक है तो हमारा भी पूरा नहीं हुआ है इसके पाद हम sigma 3 लगाएंगे तो ये क्या हो जाएगा इसी कट जाएगा ठीक है अब देखीए ये इसका reflected part है तो ये हमारा क्या पूरा हो गया ये हमारा third improper axis operation पूरा हुआ तो third वाला जो पूरा हुआ तो क्या हमको ऐसा मिला अभी हमको ऐसा नहीं मिला है तो वही चीज़ लेकिन ये इसका reflected part है मतलब कि इसके सामने हम उसको काट दिये है bisect कर दिये है तो इसका जो पीछे वाला part है वह हमको यहाँ दिख रहा है ठीक है next करते है next करिए c3 4 करेंगे अब 4 में क्या होगा ऐसे ही उल्टे part में ये घुमेंगे यहाँ फिर h1 आ जाएगा यहाँ रेच्टू चला जाएगा यहाँ पर h3 आ जाएगा इसी तरीके से रहेंगे ये फिर से एक reflection लगाएगे हम चौथा वाला तो क्या हो जाएगा h2 यह दिखे सीधा हो गया ठीक है अब फिर से हम इसमे अब यहाँ दिखे 4 4 जो number डाल रहे है इसका मतलब चौथा improper axis हमने पूरा किया ठीक है अब यहाँ c3 5 लगाएगे 5 लगाएगे तो फिर एक बर rotate करेगा यह आपका इधर h3 आ जाएगा यहाँ h1 यहाँ h2 अब फिर से हम sigma लगाएगे sigma 5 मतलब फिर से हम इसको एक plane लगाएगे तो फिर क्या हो जाएगा यह फिर आपका opposite direction में हो जाएगा इस तरीके से यह इसका image वाला part है ठीके तो यह हमारा यहाँ पर दीखे पाचवा operation पूरा हुआ अभी तक भी हमको वो नहीं मिला जो हमको चाहिए अब हम यहाँ पर छटा operation लगाएगे छटा operation लगाएगे तो क्या मिलेगा h2 यहाँ आ जाएगा h3 यहाँ आ जाएगा और h1 यहाँ आ जाएगा लेकिन यह opposite side में ही रहेंगे तो फिर एक sigma 6 फिर से लगाएंगे हम लोग ठीक है तो फिर हमको इस समय देखी सीधा हो गया यह आपका ठीक है तो जो हमने round किया हमने यहाँ पर जो round किया इसको देखिए और इसको देखिए हमको बिलकुल वही चीज एडांटिकल मिल गया जहां से हमने शूरू किया था ठीक है जहां से हमने शूरू किया था शूरू क्या-क्या था left side में देखिए h3 है उसके बाद h1 है उसके बाद आपका क्या है ये देखे है H2 है और यहां पे भी देखिए हमको वही चीज मिला H3, H1, H2 तो ये जो structure है ये बिल्कुल जहां से हमने starting की थी उसी के क्या है identical है और operations कितने लगाए हमने यहां देखिए 6 number डाला है न मने कुल हमने कितना improper axis लगाया 6 लगाया तो ये मैंने आपको करके दिखा दिया ताकि समझ में आए कि जो ये formula यहां लिखा है वो बिल्कुल ही valid है ठीक है तो कैसे याद करेंगे कैसे समझेंगे इसको जब भी improper axis का जो order है N, S, N वो जो N है आपका अगर वो odd number जैसे कि वो 1 है या वो 3 है या वो 5 है तो जो operation करेंगे वो उ 3 था तो हम उसको पूरा छे बार किये इवन के केस में उल्टा हो जाएगा इवन के केस में ऐसा नहीं है इवन के केस भी हम बताएंगे आपको ठीक है अब एक चिस यहां और ध्यान दीजिए formula में हमने बहुत cutting-pitting किया ये cut गया तो ये बचा ठीक है इसमें ये cut जा रहा है तो ये बच रहा है और इस केस में देखिए इसमें ये cut गया तो ये बचा इसमें तो कुछ भी नहीं कटा तो जो तो हम वही improper axis को मानते हैं जो कि pure निकला मतलब बीना कुछ कटे एक तो ये है और दूसरा आपका ये है ठीक है एक तो आपका ये वाला देखिए और एक अपना ये वाला देखिए ठीक है क्योंकि देखिए C32 C32 तो मेरे पास पहले से है C32 ये रहा पहले से है ठीक है reflection वाला पार्ट तो पहले से है ठीक है C36 C36 का क्या मतलब हो गया इसको अगर हम कट कर दे तो ये तो C2 ही आया ठीक है यहाँ पे C34 C34 भी आतका क्या है C31 C32 C33 C34 मतलब फिर से C31 की बात हो रही है यहाँ पे तो जो ऐसे कट के single single बच रहे हैं उनको नहीं consider करना है और जिसमें कोई cutting नहीं हुई जिसमें की पूरा का पूरा आपने लिया जिसे कि ये S31 और S35 तो यहाँ पे जो दो improper axis हम यहाँ लिखेंगे वो कौन सा होगा? S31, S35 तो यह दोनों आपकी improper axis of rotation है और इसका जो point group है इसका जो point group है C3H point group आएगा आपका C3H जिसमें total number of total elements of symmetry कितने होंगे? 3, 2, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो हमने देखिए जहाँ पे sigma V होता है जैसे कि H2O में sigma V था वो तो बहुत आसान हो आता है तीन उसमें axis निकल जाते हैं और तीन उसके reflection निकल जाते हैं तो वो easily आप कर लोगे लेकिन जहाँ sigma H आ गया और केवल एक ही axis of rotation है केवल एक ही मतलग कि इसमें केवल C3 axis of rotation है और कोई axis of symmetries में नहीं है C2 या C4 और कोई axis of symmetries में नहीं है केवल C3 है मैंने आपको बताया था कि जब केवल और केवल एक axis of symmetry होता है तभी हम यहाँ पे C point group लिखते हैं एक से जादा जब आएगा आपका Axis of symmetry तो उस केस में हम D पे चले जाएंगे उसको हम D point group से डुनियेट करते हैं ठीक है लेकिन इस केस में यहाँ पे C है एक ही Axis of symmetry है तो हम यहाँ पे इसको C से बताएंगे C से दिखाएंगे ठीक है C 3 H क्यों H? क्योंकि इसमें Sigma H पाया गया ना कि Sigma V और जहाँ Sigma H पाया गया वहाँ थोड़ी संका हो जाती है कि अब यहाँ Improper Axis of Rotation होना चाहिए वैसे भी हमारा Order of Elements complete नहीं हो रहे थे तो अच्छा तो उसके बाद हमने यह देखा कि अगर इंप्रोपर भी लगाएंगे तो हम क्या लगाएंगे? S 3 3 ही लगाएंगे 3 लगाएंगे 3 हमारा Odd है तो कितना जाएगा वह? 6 बार चाहे आप ऐसे करके करिए वैसे आपको प्रैक्टिस शुरु सुरु में 6 बार ले जाएंगे 6 बार ले जाएंगे क्या क्या? और उसके बाद अंदर हमको देख लेना है जैसे हमने यह देखा S 3 1 हो गया सिग्मा 2 है सिग्मा 2 मतलब क्या? दो एक ही काम को दो बार कर दिया तो हमारा वही चीज मिल गया तो यह कट गया तो आपका पूरा पूरा operation है वही हमको यहां पर लिख देना है तो इस तरीके से आपका improper axis of rotation हुआ ठीक है? यह odd मैंने आपको बताया कि इसमें odd था तो हमने कैसे किया अब एक तिस और आप यहां पर याद कर सकते हैं क्या याद कर सकते हैं? तो एक कम मिलता है जैसे कि S3 है तो S31 और S35 तो कुल हमको कितने मिले? दो improper तो मतलब कहने का यह है कि जितने order है उससे एक हमको कम यहां पर improper axis of rotation मिल रहा है ठीक है? यह हमने odd का केस बता दिया इवेन का भी केस होता है वो अभी अगली बार हम बताएंगे आपको क्योंकि इतना पहले समझी है ठीक है? एक अच्छे यह तो odd का केस था चलिए अब अगली बार आपको मैं इवेन का केस बताऊंगी ओके, थैंक्यू